अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी Unacademy Plus से करिए। Unacademy की लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, अपना एग्जाम चूज करिए और उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर करने के बाद आपको रेफरल कोड की जगह डिस्काउंट कोड एंटर करना है PMYT। ये डिस्काउंट कोड एंटर करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये डिस्काउंट कोड पूरे Unacademy पर वैलिड है, भले ही आप UPSC, SSC, bank, CDS, NDA, state PSC, UGC, IIT, NEET किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं PMYT ये डिस्काउंट कोड लगाइए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। I hope आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे about SSC CGL versus bank PO। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में कंफ्यूजन कभी ना कभी आपके मन में ज़रूर आया होगा अगर आपने तैयारी जब स्टार्ट करी होगी, या फिर अगर आप ग्रेजुएशन में हैं या ग्रेजुएशन कर चुके हैं, अभी अभी ग्रेजुएशन की है, तब आपके मन में ज़रूर ये डाउट होगा कि SSC करें या बैंक करें। दोनों ही एग्जाम्स अच्छे हैं, लेकिन किसकी तरफ जाएँ। किसी से आप पूछते हो, किसी को लग, कोई बोलता है कि SSC कर लो, कोई बोलता है बैंक कर लो, कोई बोलता है दोनों कर लो। क्या किया जाए, इसमें बड़ा डाउट रहता है। तो इसी के चलते इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, इसमें हम हर पॉइंट डिस्कस करेंगे, आपके अकॉर्डिंग कौन सा सही रहेगा उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी कर सकते हो। वीडियो में आगे चलने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो, बेस्ट प्लेटफॉर्म आपके लिए रहता है Unacademy Plus. उस पर आप जब सब्सक्रिप्शन लेते हो तो PMYT discount code याद रखिएगा, कॉपी में नोट कर लीजिएगा, इसी से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। अब चलते हैं वीडियो में। हाँ जी, SSC CGL versus bank PO। अब ये SSC cgl है क्या? ये आपका स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है जो कि आपका एग्जाम कंडक्ट कराता है cgl का, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का। यदि आपकी ग्रेजुएशन हो गई है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके थ्रू जो आपको पोस्ट मिलती है वो आपकी ग्रुप बी और ग्रुप सी की पोस्ट होती है, अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ में, डिपार्टमेंट्स में, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में आते हैं। ये आपकी पोस्ट रहती है। इसमें bank po की हम बात करें तो सभी जानते हैं प्रोबेशनरी ऑफिसर अलग अलग बैंक्स में रिक्रूट किए जाते हैं। एलिजिबिलिटी दोनों में ही ग्रेजुएशन मांगी जाती है। तो अब जब ग्रेजुएशन हो गया तो भाई हम क्या करें, cgl करें कि bank po करें? तो सबसे पहले तो देखो, अगर आप जो भी एग्जाम दोगे इनमें से तो आपको कौन-कौन से लेवल्स क्रॉस करने पड़ेंगे तब आपका सिलेक्शन होगा। cgl अगर आप देते हो तो आपको tier one, tier two, tier three and tier four qualify करने पड़ेंगे, तब आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। bank po का अगर आप एग्जाम देते हो तो आपका tier one, tier two and then interview, ये तीनों लेवल्स आपको क्लियर करने पड़ेंगे, तब आपका एग्जाम होगा। ठीक है, धीरे धीरे हम एक एक पॉइंट सारे डिस्कस करेंगे। अब आगे देखते हैं, जॉब की बात करी जाए, जॉब में देखो SSC cgl में जितनी भी आपकी जॉब्स होती हैं वो मेनली आपकी डेस्क जॉब होती हैं। कुछ पोस्ट ऐसी होती हैं जिनमें फील्ड वर्क भी रहता है, जैसे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर वगैरह हो गया, उसमें आपका फील्ड वर्क भी रहता है। कस्टमर इंटरेक्शन कम होता है यहाँ पर। इसके बजाय अगर हम bank po देखें, bank po में आपकी जो जॉब रहती है वो डेस्क जॉब रहती है, कस्टमर इंटरेक्शन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होता है। आपने भी देखा होगा बैंक्स में कस्टमर इंटरेक्शन इनका काफ़ी ज़्यादा होता है।
अब आती है वर्कलोड की बात। वर्कलोड देखो, SSC CGL में जितनी भी पोस्ट हैं, वर्कलोड बहुत ज़्यादा कहीं भी नहीं है, मिनिमल वर्कलोड है, इतना है कि आप मैनेज कर सकते हो। इसके साथ ही अगर आप चाहो किसी और एग्जाम की तैयारी करना, चाहे आप UPSC की तैयारी करना चाहते हो या किसी और एग्जाम की करना चाहते हो, तो आप आराम से मैनेज कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप bank po में ज्वाइन कर लेते हो, वहाँ पर आपका वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। बैंक में आपने सुना होगा कि पाँच बजे छः बजे बंद नहीं हो पाता है, कभी-कभी रात भी हो जाती है, आठ नौ बज जाते हैं क्लोज करके आते टाइम, तो इसलिए वर्कलोड वहाँ पर ज़्यादा होता है। अगर आप दूसरे एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है इसमें। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आप अच्छा अपना करियर बनाना चाहते हो फाइनेंस में, तब आपके लिए bank po काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पर cgl में आपका फिक्स टाइमिंग्स रहते हैं, लेकिन bank po में ऐसा फिक्स टाइमिंग्स नहीं हो पाता है। सोशल रिस्पेक्ट की बात करी जाए, दोनों में ही सोशल रिस्पेक्ट है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आप कंपेयर करोगे तो देखो cgl की जो नौकरी है वो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी है, ठीक है, तो उसका थोड़ा सा एक अलग ही रुतबा रहता है, तो उसमें थोड़ा सा ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है, सोशल रिस्पेक्ट। अदरवाइज दोनों में ही सोशल रिस्पेक्ट मिलती है, तो इसमें आप बेफिक्र रहो। अब आती है मेन बात, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, सिलेक्शन टाइमिंग। क्यों बच्चे पीछे हट पीछे हटते हैं? सिलेक्शन टाइमिंग की अगर हम बात करें तो SSC CGL का जो सिलेक्शन टाइमिंग है वो बहुत ज़्यादा है। लगभग आप मान के चलो डेढ़ साल तो लगभग लग ही जाता है आपको पूरा प्रोसेस होते होते, फाइनल ज्वाइनिंग आते आते। टीयर वन होगा, टीयर टू होगा, थ्री होगा, फिर होगा, फोर होगा, फिर आपकी ज्वाइनिंग आएगी, तो काफ़ी टाइम ये कंज्यूम कर लेता है। उसके बजाय अगर हम bank po देखें, bank po में काफ़ी कम टाइम लगता है। इसमें आपका अप्रॉक्स छः महीने लगते हैं। छः महीने के अंदर आपको जॉब मिल जाती है, इनका नोटिफिकेशन आएगा, इनका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा और आपकी ज्वाइनिंग आ जाएगी छः महीने के अंदर। तो इस बात में अगर हम देखें तो आपका bank po काफ़ी आगे निकल जाता है। जहां आप छः महीने में एक जॉब ले लोगे, अपनी सैलरी मिलने लग जाएगी आपको, वहां आप cgl का वेट ही कर रहे होगे और डेढ़ साल तो ऐसे ही निकल जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। अब बात आती है कंपटीशन की। कंपटीशन कहाँ पर ज़्यादा है? कंपटीशन आपका देखो, जब ये cgl की है जो जॉब, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, काफ़ी ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं, सरकारी जॉब होगी, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी पोस्ट है इसके अंदर जो भी है, तो यहाँ पर कंपटीशन आपको बहुत हाई देखने को मिलता है, बहुत हाई कंपटीशन होता है। bank po में भी कम नहीं होता है, बिल्कुल भी कम नहीं होता है, लेकिन cgl के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम होता है, तो इसलिए हम मॉडरेट लेवल का कॉम्पिटिशन यहाँ पर बोल सकते हैं। ये सारे पॉइंट्स आ गए। अब बात करते हैं, जॉब आपने ज्वाइन कर ली, ठीक है, वहाँ पर ट्रांसफ़र कैसे होगा, प्रमोशन कैसे होगा, उसका क्या रहता है यहाँ पर। तो cgl में जो आपके प्रमोशंस होते हैं और जो ट्रांसफ़र्स होते हैं वो आपके स्लो रहते हैं। अब इसको आप पॉजिटिव वे में भी ले सकते हो, नेगेटिव वे में भी ले सकते हो। देखो, स्लो प्रमोशंस होते हैं, इसको तो सभी आप नेगेटिव वे में लोगे, लेकिन स्लो ट्रांसफ़र होते हैं, इसको आप पॉजिटिव भी ले सकते हो, नेगेटिव भी ले सकते हो। वो मैं इसलिए बोल रही हूँ, हो सकता है कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हों जो कि ट्रांसफ़र पसंद ना करें कि हमें ट्रांसफ़र नहीं है, हमें स्टेबिलिटी चाहिए। तो अगर स्टेबिलिटी चाहिए, स्लो ट्रांसफ़र होता है, ज़्यादा टाइम तक आप एक पर्टिकुलर सिटी में रुके रहोगे, उस केस में ये आप प्रेफर कर सकते हो cgl में, क्योंकि स्लो ट्रांसफ़र होते हैं।
वहीं इसकी जगह अगर हम देखें तो यहाँ पर bank po में आपके फास्ट प्रमोशंस होते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, और फास्ट ट्रांसफर्स होते हैं, ट्रांसफर्स भी यहाँ पर फ्रीक्वेंट होते हैं। तो ये दोनों में डिफरेंस हो गया। अब बात करते हैं सैलरी की। सैलरी की हम बात करें, सैलरी आपकी cgl में अप्रॉक्स 32 से 70 के के बीच में रहती है, ठीक है। कोई सी भी आप पोस्ट उठा सकते हो, अ, 2800 ग्रेड पे की या 4200 ग्रेड पे की, सबकी अलग-अलग रहती है, तो आप ये रेंज मान के चल सकते हो। bank po की हम सैलरी की बात करें, 50 टू 60 की यहाँ पे आपकी सैलरी रहती है। सैलरी में देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, मिनिमल सा डिफरेंस है, ठीक है, इससे कोई इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। ये सारे बेसिक पॉइंट्स थे जो कि हमें पता होने चाहिए अगर हम तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं किसी भी एग्जाम की। अब बात आती है मेन चीज़, आपको एग्जाम निकालना है, उसके लिए सिलेबस क्या है, पढ़ना क्या पड़ेगा। मेन बात यहाँ से शुरू होती है, कैसे कैसे आपको क्या क्या करना है। देखो भाई, अगर सबसे पहले हम देखो cgl की बात करें, cgl में आपका प्री होगा, मेंस होगा, डिस्क्रिप्टिव होगा और फिर आपका टाइपिंग होगा। तो प्री की हम अगर बात करेंगे, टीयर 1 भी आप बोलते हो इसे, इसमें आपका मैथ्स आता है, रीजनिंग आता है, इंग्लिश आता है और आपका जीएस आता है, ठीक है। ये चारों सब्जेक्ट्स आपके यहाँ पर आते हैं। मेंस में क्या आता है आपका, मेंस में आपका यहाँ पर मैथ्स आता है और इंग्लिश आता है, ये दो सब्जेक्ट यहाँ पर आते हैं और डिस्क्रिप्टिव आपका अलग होता है, ठीक है। इसमें एसे लेटर ये सब पूछा जाता है। अब सिमिलरली यहाँ पर जो आपका bank po का जो होता है सिलेबस, इसमें भी टीयर 1 जो होता है आपका प्री इसे बोलते हैं, इसमें भी आपका मैथ्स आता है, रीजनिंग आता है और इंग्लिश आता है, ठीक है। यहाँ पर सेम है, यहाँ पर जीएस आपका कम हो गया, ठीक है। मेंस की हम बात करें, मेंस में क्या आता है, मेंस में भी आपका मैथ्स आता है, रीजनिंग आता है, इंग्लिश आता है और जनरल अवेयरनेस आता है। अब देखो बात कहाँ अटकती है, सबसे पहले देखो मैथ्स पर। यहाँ पर जो cgl का मैथ्स आपका आता है ये काफ़ी अच्छे लेवल का मैथ्स आता है, क्योंकि यहाँ पर मेंस में भी मैथ्स आ रहा है, प्री में भी मैथ्स आ रहा है। तो अगर आपका अच्छा बैकग्राउंड है मैथ्स में तब आप इसको चूज़ कर सकते हो। इसमें आपका अरिथमेटिक भी इंक्लूड होता है और एडवांस मैथ्स भी इंक्लूड होता है। काफ़ी अच्छे लेवल के मैथ्स आपको पढ़नी पड़ती है क्योंकि मेंस में भी मैथ्स आता है, तो अच्छे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अगर हम देखें bank po में, तो bank po में जो मैथ्स आती है वो आपकी एडवांस मैथ्स यहाँ पर नहीं आती है, जैसे अलजेब्रा हो गया, ट्रिगो हो गया, ये सारे टॉपिक्स नहीं आते हैं, मेंसुरेशन वगैरह नहीं आते हैं। तो अगर आपको प्रॉब्लम होती है इन सारे टॉपिक्स में तब आपके लिए मुश्किल हो जाएगा bank po. जबकि यहाँ पर जो है डी आई बेस्ड जो है, डी आई बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, डेटा बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं यहाँ पर मैथ्स में, ठीक है। और जहाँ पे अगर हम इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश का भी सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है SSC CGL में, प्री में भी आती है और मेंस में भी आती है। यहाँ पर bank po में जो आपकी इंग्लिश आती है वो मेनली आपकी, अ, न्यूज़पेपर बेस्ड आती है, ठीक है, तो वो आप कवर कर सकते हो। न्यूज़पेपर बेस्ड मेनली यहाँ पर इंग्लिश आपसे पूछी जाती है। अब अगर हम बात करें जनरल अवेयरनेस की, जनरल, अ, स्टडीज़ की, SSC CGL में प्री में आता है ये आपका, इसमें आपके जो क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके अलग-अलग सेक्शन से बनते हैं, जैसे आपका हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, साइंस हो गया, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं जहाँ से बनते हैं, ठीक है, एनवायरनमेंट हो गया और आपका करंट अफेयर्स हो गया, इतने सारे सेक्शंस हैं जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। जबकि ऑन the other hand अगर हम BANK की बात करें तो पहली बात तो प्री में आता ही नहीं है, सीधे आपका मेंस में आता है और मेंस में भी जो आता है वो आपका मेनली यहाँ पर करंट अफेयर्स पूछा जाता है और बैंकिंग रिलेटेड पूछा जाता है यहाँ पर। तो इतना ज़्यादा वास्ट सिलेबस नहीं है यहाँ पर जीए का, ठीक है। तो मेन डिफरेंस जो क्रिएट करता है वो यहाँ पर ये हो जाता है, ठीक है, इन दोनों का सिलेबस और दूसरा मैथ्स का सिलेबस, कि मैथ्स का यहाँ पर आपका एडवांस भी इंक्लूड होता है बट यहाँ पर मैथ्स का एडवांस वगैरह इंक्लूड नहीं रहता है। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ, ओवरऑल सिलेबस किसका कम है किसका ज़्यादा है, यहाँ पर आपका SSC CGL का सिलेबस ज़्यादा है, ठीक है। और अगर हम बात करें bank po की, इसका सिलेबस थोड़ा सा कम है, इसलिए काफ़ी बच्चे प्रेफर करते हैं कि हम bank po कर लेते हैं, इसका सिलेबस थोड़ा सा कम रहता है, उसमें हमें इजी रहेगा। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप जिसमें कंफर्टेबल हो, जो आप चाहें वो आप कर सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ और हम देख, देखते हैं, देखो अब हम फाइनल कंक्लूड करेंगे, पहले एक चीज़ और देख लेते हैं। अगर हम बात करें कि भाई एग्ज़ाम्स कौन-कौन से होते हैं, cgl का एग्ज़ाम आपका साल में एक बार होता है और ये भी काफ़ी टाइम टेकिंग प्रोसेस है, डेढ़ साल आराम से लगा लेता है, ठीक है। तो इसमें अगर आप ज्वाइन करोगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। BANK की अगर हम बात करें तो आपके एक साल में काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स होते हैं, जैसे कि एसबीआई का एग्ज़ाम होता है, IBPS का एग्ज़ाम होता है, आरआरबी का एग्ज़ाम होता है, एक साल में काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स होते हैं, वैकेंसीज भी सही निकल आती हैं इसमें। तो अगर आप कि-, किसी भी एग्ज़ाम को, अ, BANK के किसी भी एग्ज़ाम को आप क्रैक कर लेते हो, छः महीने आपको पोस्टिंग भी मिल जाएगी, ज्वाइन भी कर लोगे, सैलरी मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर bank po का ये वाला फ़ायदा रहता है। अब फाइनली बात आती है, मैम करें तो क्या करें, हमें तो cgl भी अच्छा लग रहा है, हमें तो bank po भी अच्छा लग रहा है, करें तो क्या करें। देखो मैं आपको क्या सजेस्ट करूँगी, कंक्लूड करना मैं यहीं से चाहूँगी कि सपोज़ करो आपने अभी ग्रेजुएशन किया है, अगर किसी ने अभी ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है, अगर आपको जल्दी है, मुझे अभी अभी जॉब चाहिए, मैं ज़्यादा वेट नहीं कर सकता हूँ, मुझे तुरंत ही जॉब चाहिए, ज़्यादा टाइम मुझे वेस्ट नहीं करना है, तब मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप जाओ bank po पर। इसके काफ़ी सारे फॉर्म निकलते रहते हैं, अप्लाई करो, अच्छे से तैयारी करो और छः महीने के अंदर आपको जॉब हाथ में मिल जाएगी, ठीक है। ये ज्वाइन कर लिया, फिर उसके बाद अगर आपको लगता है कि नहीं हमें तो चाहिए cgl की नौकरी ही, ठीक है, लेकिन वेट भी नहीं कर सकते हैं इतना, तब आप क्या कर सकते हो, bank po आपने ज्वाइन कर लिया, फिर आपके हाथ में टाइम होगा, आराम से आप SSC CGL की तैयारी करो, थोड़ा बहुत जो चेंजेस हैं सिलेबस में तैयारी करो, अच्छे से पेपर दो, फिर एक डेढ़ साल में जब भी आपकी इसकी ज्वाइनिंग आएगी तब आप इस पर स्विच कर सकते हो। तो ये आपके पास एक ऑप्शन हो सकता है। ऑन the other hand अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसको ये है कि मैम मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है और मुझे ऐसी जॉब की कोई भी जल्दी नहीं है, मैं आराम से जॉब ले सकता हूँ, कोई जल्दी नहीं है, मुझे टाइम है मेरे पास, कोई जॉब का ऐसा प्रेशर नहीं है, ठीक है, तब आप क्या कर सकते हो, तब आप SSC CGL की तरफ जा सकते हो, अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर दो इसकी।
थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन दोनों ही अच्छी जॉब हैं अलग अलग तरीके से, डिपेंड करता है आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दोनों के ही फ़ायदे नुकसान मैंने आपको बता दिए। अब आप ये सोचो आपके लिए क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके लिए ज़रूरी है ये कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर किसी मिनिस्ट्री के अंदर काम करना है या फिर bank po की जल्दी से जॉब मिल जाती है, ये वाली काम, ये वाली जॉब आपको चाहिए। दोनों ही जॉब्स बहुत अच्छी हैं, प्रमोशंस यहाँ पर बहुत अच्छे हैं, BANK में फ्यूचर काफ़ी अच्छा रहेगा आपका। cgl में प्रमोशंस थोड़े स्लो हैं, लेकिन वहीं रुतबा है थोड़ा सा cgl में, bank po में इतना ज़्यादा नहीं है। तो दोनों ही बातें हैं, आपको क्या सूट करता है आपको बस ये देखना है, ठीक है। I hope इस वीडियो से आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि आपको अब क्या करना है और अच्छे से अपनी तैयारी स्टार्ट कर दोगे। अब कोई डाउट आपके मन में नहीं होगा। अभी भी देखो, अगर आपको तैयारी स्टार्ट करनी है तो बेस्ट प्लेटफॉर्म, क्योंकि तैयारी जब भी स्टार्ट करनी होती है तो राइट गाइडेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर राइट गाइडेंस नहीं मिलेगा तो आप तैयारी कितनी कर लो, तैयारी करते रह जाओगे, एग्ज़ाम क्रैक नहीं हो पाएगा। और ऐसा बिल्कुल भी मत सोचना कि कई लोग बोलते हैं कि SSC जो है ये तो हमें तीन साल तक तैयारी करनी पड़ती है तब जाके निकलेगा, पहली बार में निकलता नहीं है। ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत बच्चे मैंने ऐसे देखे हैं जो कि पहली बार में निकालते हैं।
सभी SSC एस्पिरेंट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। अगर आप SSC के साथ साथ बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप सीईटी ओरिएंटेड प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy Plus का SSC bank Combo चूज कर सकते हैं। ये जो एक साल का प्लान है इसके अंदर आपको पूरे छः महीने एक्स्ट्रा SSC के और छः महीने एक्स्ट्रा बैंकिंग के मिलते हैं। That is, अगर आप ये एक साल का प्लान चूज करते हैं तो पूरे अट्ठारह महीने के लिए आप पूरी की पूरी SSC कैटेगरी और पूरी की पूरी BANK कैटेगरी पूरे तरीके अवेल कर सकते हैं। इसमें सभी एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज, क्लास, पीडीएफ्स के साथ साथ जितनी टेस्ट सीरीज हैं आप पूरी की पूरी अवेल कर सकते हैं। ये जो ऑफर है इस समय सेवन ट्रिपल नाइन का है, लेकिन ये लिमिटेड पीरियड ऑफर है, सिर्फ ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून तक ये वैलिड है। तो आप अगर इस प्लान को चूज करते हैं तो आप at the earliest twenty third of June तक अपना प्लान जरूर चूज कर लेना। अगर आप सिर्फ SSC कैटेगरी की तैयारी करना चाहते हो तो SSC कैटेगरी का एक साल का जो प्लान है उस पर चार महीने बिल्कुल फ्री है, और इसी तरीके दो साल का प्लान आप चूज करते हो तो इस पर भी चार महीने बिल्कुल फ्री है। दैट इज, अगर आप बारह महीने का प्लान चूज करते हैं तो आपको सोलह महीने मिलेंगे, और अगर आप चौबीस महीने का प्लान चूज करते हो तो आपको अट्ठाईस महीने मिलेंगे। आप चाहे सीईटी ओरिएंटेड तैयारी के लिए SSC bank Combo चूज करें या फिर आप SSC की तैयारी के लिए सिर्फ SSC का प्लान चूज करें, दोनों ही केसेस में मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आपको PMYT कोड लगाना है। देखिए, फायदा जो है वो SSC bank Combo में है, लेकिन ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून तक इस प्राइस पे है, सेवन ट्रिपल नाइन पे, बाद में जो है प्राइस बढ़ जाएगा। तो आप जोन सा भी प्लान चूज करें, एट द अर्लीस्ट अपना ट्वेंटी थर्ड ऑफ जून तक प्लान आप चूज कर लेना and PMYT discount code लगा के मैक्सिमम डिस्काउंट आप ले सकते हैं। Thank you so much, God bless.